साथियों, बिहार में एक बार फिर से आप सभी के लिए एक बड़ी खुशखबरी जारी कर दिया गया है। बिल्कुल नई भर्ती आप सभी के लिए जारी कर दिया गया है। यहाँ पर लगभग सभी पारामेडिकल के पद यहाँ पर जारी कर दिए गए हैं, चाहे वो Nurse हो, चाहे वो डाटा एंट्री ऑपरेटर हो, चाहे वो लैब टेक्नीशियन हो, चाहे वो फार्मासिस्ट हो, सभी की वैकेंसीज यहाँ पर निकाल दिए गए हैं। पूरी जानकारी, पूरा जायजा आप सभी को बताएँगे, कैसे आवेदन करेंगे, कैसे विज्ञापन को डाउनलोड करेंगे, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। विज्ञापन भी जारी हो चुका है, अंतिम तारीख इकतीस जनवरी 2023 होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले आप सभी के लिए। लेकिन आप सभी से एक दरख्वास्त रहेगा, जो भी चैनल पर हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है आगे के वीडियोस बनाने के लिए, और आपको एक बेल नोटिफिकेशन दबाने पर आपको नोटिफिकेशन हमारे वीडियोस का मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैं जानकारी आप सभी को बताऊँ, यहाँ पर आप सभी का ये भर्ती एकदम सरकारी भर्ती होने वाला है। ये नहीं मत सोचिएगा कि यहाँ पर ये प्राइवेट जॉब हमारा होगा। इसमें काफ़ी सारे वैकेंसीज हैं, चाहे आप यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर हो, एमबीबीएस आपने किया हुआ है, चाहे आपने जीएनएम किया हुआ है, चाहे आपने बीएससी नर्सिंग किया हुआ है, चाहे आपने यहाँ पर लैब टेक्नीशियन किया हुआ है, मतलब कि डीएमएलटी किया हुआ है, या फिर आप फार्मेसी में आवेदन करना चाहते हो, सभी के लिए वैकेंसीज। अगर आप यहाँ पर आठवीं कक्षा भी पास हो तब पर भी आपके लिए वैकेंसीज यहाँ पर है। पूरी जानकारी बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों, ये भर्ती डिफेंस आ, मतलब कि यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो भी सैनिक होते हैं, यहाँ पर जो भी डिफेंस ऑफिसर होते हैं उनके तरफ से आता है। जैसे कि रेलवे की तरफ से वैकेंसी आती है नर्सेज की, उसी प्रकार से डिफेंस की भी तरफ से यहाँ पर आ, जो कि भर्ती आई है। यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स आवेदन कर सकेंगे, पर यह नियुक्ति जो कि आपका यहाँ पर बिहार में ही होगा। तो बिहार के लिए और खासतौर पर दानापुर में ये भर्ती जो कि निकाली गई है। सबसे पहले इंप्लॉयमेंट नोटिस यहाँ पर देख सकते हो, ये एक तरह से बोले जाए तो संविदा के आधार पे कुछ पदों पर यहाँ पर होगा और कुछ पदों पर यहाँ पर लगता है परमानेंट होगा। तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले तो ऊपर वाला नोटिस पढ़ लेना है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग भर्तियों के बारे में यहाँ पर जानकारी बता देते हैं। तो यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर जो भी एमबीबीएस क्वालिफाइड स्टूडेंट्स वो आवेदन कर सकेंगे। चौदह वैकेंसीज आप सभी के लिए निकालेंगे, पचहत्तर हज़ार सैलरी आप सभी को महीने के तौर पर मिलेंगे। डेंटल ऑफिसर, मेडिकल स्पेशलिस्ट और भी जो कि बहुत सारे वैकेंसीज है। लेबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए भी वैकेंसीज है। यहाँ पर लेबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए यहाँ पर बोला गया है बीएससी बीएससी और मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी और diploma in the medical lab technology, आप इस, इसके लिए सात वैकेंसीज और अट्ठाईस हज़ार एक सौ रुपये आपको मंथली के तौर पे मिलने वाले हैं। फार्मासिस्ट के लिए बी फार्मा और डिप्लोमा इन फार्मा जो भी की वो आप लोग यहाँ पर आवेदन कर सकते हो। यहाँ पर ग्यारह वैकेंसीज आप सभी के लिए हैं, अट्ठाईस हज़ार सौ एक सौ रुपये आप सभी को सैलरी के तौर पर मिलेंगे। नर्सिंग असिस्टेंट के लिए जीएनएम वाले आवेदन कर सकेंगे। जीएनएम का डिप्लोमा जो कि तीन सालों का है वो अगर किए हुए तो आप आवेदन कर सकोगे और बीएससी नर्सिंग वाले भी स्टूडेंट्स आवेदन कर सकेंगे। चार वैकेंसीज आप सभी के लिए रखा गया है। यहाँ पर कोई भी एक्सपीरियंस और ये सभी चीज़ें नहीं मांगा गया है, आराम से आप लोग आवेदन कर सकोगे। अट्ठाईस हज़ार एक सौ रुपये यहाँ पर निर्धारित किए गए हैं दोस्तों। और भी यहाँ पर बहुत सारे वैकेंसीज है। ड्राइवर के लिए आठवीं कक्षा पास पर है, चौकीदार के लिए भी आठवीं कक्षा पर पास पर है, लेकिन उसमें आपको थोड़ा बहुत आर्म्ड फोर्स मतलब कि आपको थोड़ा बहुत देखा जाएगा आप क्वालिफाइड हो या नहीं हो, मतलब कि ये नहीं कि अगर आप पतले हो या फिर दुबले हो, क्योंकि आर्म्ड फोर्स में यही होता है कि आप लोग को शारीरिक तौर से भी अच्छे होने चाहिए और आप लड़ सको, ऐसा कुछ होना चाहिए। अगर बात करें आवेदन कैसे करना है तो सबसे पहले तो इसका ऑफिशियली वेबसाइट यहाँ पर दिया गया है, डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट यहाँ पर ई सी H S dot government dot in, जो कि इसका ऑफिशियली वेबसाइट है दोस्तों। आवेदन करने की बात करें तो सबसे पहले इकतीस जनवरी 2023 में आपको उससे पहले आपको सबसे पहले आवेदन करना है। आवेदन है जो कि शायद ऑनलाइन होने वाला है, जिसमें कि आपको अपने सभी डिटेल्स को भरना है। उसके बाद आपको इंटरव्यू में जो कि जाना होगा, जो कि आपका इंटरव्यू है। अगर बात करें यहाँ पर इंटरव्यू 20 तारीख और 20 बाई इक्कीस और बाईस और तेईस, चार तीन इंटरव्यू होगा, जहाँ पर कि विभिन्न पदों पर यहाँ पर बुलाया जाएगा। पहले 20 तारीख के लिए मैं बता देना चाहता हूँ, मेडिकल ऑफिसर और मेडिकल स्पेशलिस्ट, डेंटल ऑफिसर और गैस्ट्रोलॉजिस्ट के लिए यहाँ पर जो कि 20 तारीख को होगा। फिर 21 तारीख को laboratory technician, physiotherapist, pharmacist, nursing assistant, dental hygienist और असिस्टेंट टेक्नीशियन के लिए यहाँ पर भर्तियाँ होंगी। फिर 22 तारीख को ड्राइवर, चौकीदार, फीमेल, ये सभी को यहाँ पर होगा। फिर 23 तारीख को IT network technician, data entry operator और क्लर्क का होगा दोस्तों। इस दिन आपको सभी डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, अपना फ़ोटो, अपना जो भी आपके क्वालिफिकेशन है, जो भी आपकी डिग्री है, अगर आपके पास कुछ एक्सपीरियंस है तो वो भी ले जाइएगा और सभी चीज़ों को यहाँ पर आपको ले करके जाना है। ज़्यादा जानकारी के लिए यहाँ पर आप लोग विज्ञापन को एक बार जरूर ज़रूर पढ़ लीजिएगा, पूरी जानकारी यहाँ पर दिया गया है दोस्तों। तो यही वीडियो थी, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग के रिगार्डिंग में जो भी पद यहाँ पर जारी किए जाते हैं और खास तौर पर यहाँ पर जो कि वैकेंसीज है वो सभी के सभी पैरामेडिकल के हैं। तो यही जानकारी दोस्तों, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं कॉन्स्टो में, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद।